प्रिय विद्यार्थियों, आज हम विचार करेंगे संत नानक देव के पदों पर। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार मध्य युग के जिन महात्माओं ने भारतीय धर्म साधना और समाज व्यवस्था को गंभीर रूप से प्रभावित किया, उसमें गुरु नानक देव का भी स्थान प्रमुख है। वस्तुतः मध्यकालीन संत साहित्य में गुरु नानक का महत्व कबीर के समान ही रहा है। कबीर के समान ही उन्होंने व्यष्टि के लिए विवेक, वैराग्य, भक्ति और ज्ञान की अनिवार्यता का संपादन किया और समष्टि के लिए सदाचार, संयम और सामाजिक उन्नयन की भावना का संस्थापन किया। गुरु नानक देव का जन्म 1526 में पंजाब के तिलवंडी नामक गांव में कालूराम खत्री के यहाँ हुआ था। ये सिख धर्म के प्रवर्तक माने जाते हैं, इसीलिए उनका जन्म स्थान तिलवंडी, जो अब ननकाना साहब के नाम से जाना जाता है, पश्चिमी पाकिस्तान में है और सिखों का तीर्थ स्थल भी है। धर्म प्राण धर्म प्राण सिख प्रतिवर्ष यहाँ तीर्थ यात्रा करने जाते हैं। बचपन से ही इनका रुझान शांत, मननशील और साधु जीवन की ओर रहा था। आगे चलकर इनका विवाह भी हुआ, दो पुत्र भी हुए, परंतु इनका मन गृहस्थी और व्यवसाय में नहीं लगा। ये प्राय देश भ्रमण के लिए निकल जाया करते थे और वहाँ विभिन्न धर्मों, संप्रदायों और साधु संतों और विद्वानों की सत्संग में रहा करते थे। इन्होंने बचपन में पंजाबी, Hindi, संस्कृत और फारसी पढ़ी, परंतु आचार्य शुक्ल का मानना यह है कि कबीर के समान ही ये ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे। भ्रमणशील व्यक्ति बहुश्रुत तो होता ही है, साथ ही शास्त्रों की अपेक्षा अपने अनुभव से अर्जित ज्ञान पर अधिक अवलंबित रहता है। नानक देव में भी यही विशेषता हम पाते हैं। सिख धर्म के प्रवर्तक होने के कारण से इनके संबंध में अनैतिहासिक किंवदंतियाँ प्रचलित हो गई, जैसे नामदेव, रैदास और कबीर आदि के साथ इनकी भेंट हुई, जबकि ये तीनों ही इनके पूर्ववर्ती थे। नानक भक्त थे, भक्तिभाव से ये अपने पद गाया करते थे। कालांतर में इनका संग्रह सिखों का धर्म ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब में किया गया। इनको महिला शीर्षक प्रकरण में इनकी वाणी संग्रहित है। कबीर के समान निर्गुण निराकार ब्रह्म के उपासक थे। लोगों की धारणा ये भी है कि भक्ति साधना के क्षेत्र में पूर्णतः कबीर के अनुयायी थे। कबीर के समान इन्होंने भी साकारोपासना, अवतारवाद, मूर्ति पूजा और सामाजिक विभेद, ऊंच नीच, वर्ण व्यवस्था आदि का विरोध किया था, परंतु इनके इस विरोध में कबीर किसी अकड़ता, कटुता और निर्ममता न होकर शांत, सौम्य, उदार विरोध का रूप ही अधिक झलकता है। अपने दर्शन में इन्होंने ज्ञान, कर्म, योग और भक्ति का समन्वय किया। कबीर अपने परम तत्व को राम कहते हैं और नानक उसे शब्द और वाणी मानते हैं। नानक का ये परम तत्व स्वयंभू है, अजन्मा है, प्राप्त होने वाला है। उसकी प्राप्ति गुरु कृपा से ही हो सकती है। नानक जीवन की सार्थकता भगवान के ध्यान, नाम स्मरण में निरंतर निरत रहने से ही मानते हैं। भगवान के भजन के सम्मुख अन्य सारे गुण गौण हैं। उस परम तत्व को प्राप्त करने संसार के सारे क्लेश मिट जाते हैं और साधक मुक्तात्मा बन जाता है। कबीर के समान इन्होंने भी राम को अपना प्रीतम माना। विनय भावना, कोमलता, मृदुता आदि में इनकी तुलना संत रैदास से की जाती है। कबीर ने अपने समकालीन और परवर्ती युग का बड़ा ही गहरा इन पर प्रभाव पड़ा है। प्रभाव की दृष्टि से नानक कबीर से कई अधिक श्रेष्ठ और आगे बढ़े हुए दिखाई देते हैं। इन्होंने एक ऐसे धर्म की नींव डाली थी जो सबको समान रूप से और समान अवसर प्राप्त है। वहाँ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं है, न कोई बाह्य आडंबर है, न आचारों का बंधन है। ये धर्म मानव मन के एक अद्भुत शक्ति का संचार करता है, जिसमें उदारता, निश्चलता, कोमलता, विनय और भावनाओं के साथ अटूट निष्ठा, अद्भुत त्याग और अनुपम सहन शक्ति का ओजपूर्ण समन्वय है। डॉक्टर द्विवेदी ने नानक के अनुयायियों पर उनके इस अद्भुत और गहरे प्रभाव की प्रशंसा करते हुए लिखा है कि यदि इनके भक्तों में त्याग भावना, दुख बर्दाश्त करने की शक्ति और अपार धैर्य को देखा जाए तो ये मानना पड़ेगा कि ऐसी अद्भुत प्रेरणादायक शक्ति उनकी वाणियों ने दी है, जैसी मध्य युग के किसी अन्य संत की वाणियों में नहीं है। इतिहास साक्षी है कि सिख भक्तों को दीवार में चुन दिया गया था, फांसी पर लटका दिया गया था और जितने प्रकार की अमानुषिक पीड़ाएं दी जा सकती है सब दी गई, फिर भी इन भक्तों की निराशा और पराजय का भाव दिखाई नहीं देता। जिन वाणियों में मनुष्य के अंदर इतना बड़ा अपराजय आत्मबल और कभी समाप्त नहीं होने वाला साहस प्राप्त हो सकता है, उसकी महिमा निसंदेह अतुलनीय है। सच्चे हृदय से निकले हुए भक्त के अत्यंत सीधे उद्गार और सत्य के प्रति दृढ़ रहने के उपदेश कितने शक्तिशाली हो सकते हैं, हम नानक की वाणियों से जान सकते हैं। इसके अलावा भी इनके जीवन के संबंध में कुछ बातें और भी हैं कि ये बाल्यकाल से असाधारण प्रतिभा के धनी थे। गुरु ने जब इनको पूछा तो नानक ने बताया कि मोह को घिसकर स्याही बनाओ, बुद्धि को श्रेष्ठ कागज बनाओ और प्रेम को कलम और चित्त को लेखक। गुरु से पूछकर विचार पूर्वक लिखो, नाम लिखो, नाम की स्तुति लिखो और ये भी लिखो कि उस परमात्मा का न आदि है और न अंत। ये गुरु को समझाने वाला चेला कितना असाधारण प्रतिभा से संपन्न हो सकता है, इसका प्रमाण नानक देव ने अपने बचपन में दे दिया था। नानक की साखियों से प्रमाणित होता है कि उन्होंने विभिन्न साधु संतों का सत्संग किया था। यज्ञोपवीत संस्कार के वक्त पंडित से कहने लगे कि दया कपास हो, संतोष सूत हो, संयम गांठ हो, सत्य उस जनेऊ की पूर्ण पूर्ण करने की प्रक्रिया हो, ये जीव के लिए पूर्ण जनेऊ है। 1507 में सुल्तानपुर के गवर्नर दौलत खां के यहाँ नानक देव मोदी रहे। मर्दाना तलवंडी से आकर नानक का सेवक बन गया और अंत तक उनके साथ में रहा। नानक पद गाते थे और मर्दाना रबाब बजाता था। नानक प्रतिदिन बेई नदी में स्नान करने जाते थे कि स्नान के पश्चात अंतर्ध्यान हो जाते थे। इन्हें परमात्मा का साक्षात्कार हुआ। परमात्मा ने इन्हें अमृत पिलाया। उन्होंने कहा कि मैं सदैव तुम्हारे साथ हूँ, मैंने तुम्हें आनंदित किया है, जो तुम्हारे संपर्क में आएंगे वे भी आनंदित होंगे। जाओ, नाम में रहो, दान दो, उपासना करो और स्वयं नाम लो, दूसरों को भी स्मरण कराओ। घर का भार स्वस्वर मूला को सौंप कर विचरण के लिए निकल पड़े। मर्दाना इनके धर्म प्रचार में बराबर इनके साथ रहा। नानक की जो यात्राएं हैं उनको उदासी कहा जाता है। उनकी पहली उदासी 1507 से 1515 तक, दूसरी उदासी 1517 से 1518 तक और तीसरी उदासी 1518 से 1521 मक्का मदीना की यात्रा इन्होंने की थी। 1521 ईस्वी में ऐमनाबाद पर बाबर के आक्रमण को गुरु नानक देव ने स्वयं अपनी आंखों से देखा था। ये इतिहास सम्मत तथ्य है। पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में अपना दायित्व अंगदेव को सौंप करके करतारपुर की ज्योति में विलीन हो गए। गुरु नानक देव की शिक्षाओं का निचोड़ यही है कि आंतरिक साधनों से ईश्वर की प्राप्ति संभव है। परमात्मा एक अनंत सर्वशक्तिमान सत्यकृता निर्भय निर्वर अयोनि स्वयंभू है और मूर्ति पूजा निरर्थक है। संत साहित्य में गुरु नानक एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने स्त्री की निंदा नहीं की है, अपितु तो उसकी महत्ता स्वीकार की है। अब हम गुरु नानक देव के पदों पर संक्षिप्त में विचार करेंगे कि इनके पद है वो कहते क्या हैं, इनके पदों का मुख्य सार या मुख्य विषय क्या है। मन रे प्रभु की शरणी विचारो।
जे सिमरत गनका शिव उदरी ताको जस उर धारो, अटल भयो धुव जाके सिमरण अरु उधरी निर्भय पद पाया, दुख हरता ये विधि की सुआई कहे बिसुराइया। जबकि शरणी गई कृपा निधि गजु ग्राहित छूटा, महिमा नाम उस लव बरणो राम कहते बंधन उतिये टूटा। अजामुल पापी जग जाने सिमरण माई निस्तारा, नानक कहतो चेती चिंतामणि ते ही उतरे ही पारा। नानक देव कहते हैं कि हे मन, प्रभु की शरण का विचार कर। जो जो लोग प्रभु की शरण में गए उनका उद्धार हो गया। गन्निका जैसी वेश्या भगवान का नाम लेकर के उनके प्रताप से तर गई। ताको जसु उरिधारी, उसने अपने हृदय में उनके यश को धारण किया और उनका नाम लिया तो गणिका जैसी पाप करने वाली औरत भी तर गई। और ध्रुव को अपने पिता की दूसरी रानी के पुत्र को गोदी में देख करके ध्रुव ने प्रतिज्ञा की थी और उसकी माँ ने उसे उपदेश दिया था कि भगवान की स्मरण करो और भगवान की आराधना करो, वो तुम्हें अपने पिता से भी अच्छी गोद देंगे। तो यहाँ पर उस संदर्भ से बातें कही जा रही है कि अटल भयो धुए जाके सिमरण अरु उदरी निर्भय पद पाया। जब भगवान का उसमें स्मरण किया, भगवान को याद किया, तो ऐसा निर्भय पद उत्तर दिशा में उसने अटल कर दिया। ये भगवान की महिमा का वर्णन है। दुख हरता ये विधि सुनाए कहीं विसरिया। दुख हरने वाले को किस विधि से भूला जा सकता है, और जो भूल गए वो पछताने के सिवा उनके पास में कुछ नहीं है। जब ये शरणी गए कृपा निधि गजु ग्राते छूटा। कृपा करने वाले भगवान के शरण में जब गज गया तो मगरमच्छ के बंधन से छूट गया। महिमा नाम का लव वर्णव राम कहते बंधन होती टूटा। महिमा उस नाम की इतनी बड़ी है कि कहाँ तक वर्णन किया जाए। राम कहते ही इस दुनिया के बंधन से छुटकारा मिल जाता है। अजामिल पापी जग जाने से मरण माई निस्तारा। और अजामिल को तो पूरी दुनिया जानती है कि कितना बड़ा पापी था। नारायण नाम उसने पुकारा और इस जगत से उद्धार पा गया। नानक दास जी कहते हैं कि नाम राम रूपी चिंतामणि ऐसा है जो इसको नाम लेता है, स्मरण करता है, वो इस भाव सागर से पार चला जाता है। तो इस पद में नानक देव ने नाम के, राम के नाम की महिमा का वर्णन किया। मिली जलू जली खटाना, राम संग से ज्योति मिलना राम। समाऊ पूर्ण पुरख करते आप ही आप ही जानी रे। तय सुनी सहज समाधि लागी एक एक बखानी। आप ही गुप्ता आप ही मुक्ता आप ही बखाना, नानक भ्रम ते गुण विनाशे मिली जलु जली खटाना। योग मार्ग के इस पद में नानक ने कहा है, जैसे जल में जल मिल जाता है तो राम के संग यदि ज्योति मिल जाए राम की, फिर क्या कहना। समाहु पूर्ण पुरख करते आप ही आप ही जानी रे। सभी लोग अपनी बड़ाई करते हैं और अपनी ही अपने को ही पूर्ण मानते हैं। तय सुनी सहज समाधि लागी एक एक बखानी रे। नानक दास जी कहते हैं कि सहज समाधि लगा करके यदि राम के गुणों का एक एक करके बखान किया जाए अपने गुणों के बजाय, आप ही गुप्ता आप ही मुक्ता आप ही आप बखाना, तो वही गुप्त को भी जानने वाला है, वही मुक्ति देने वाला है और वही बखान के लायक है। नानक ब्रह्म ते गुण विनाशे मिली जली जली खटाना। नानक दास जी कहते हैं कि भ्रम से गुणों का विनाश होता है, संशय गुणों का विनाश करता है। जैसे जल में जल मिल जाता है तो राम के साथ में यदि राममय होकर के रह, रह जाए तभी एक हो जाना ही, राममय हो जाना ही सबसे बड़ा उपलब्धि है। अब राखो दास भाट की लाज, जैसे राखी लाज भगत प्रहलाद के हिरण्यकुश फाड़े कराज। पुनि द्रौपदी लाज राखी हरि प्रभु की छिन्नत वस्त्र दीन बहु साज। सुदामा अपराते राखिया गणिका पठत पुरतियों काज। स्त्री सती गुरु सुमिरण जग जय होई राखो दास बाट की लाज। इस पद में ऐसे भाव है कि भक्त के बस में होते हैं भगवान, और भाट भगत की लाज रखने वाले भगवान ही हैं। उन्होंने प्रहलाद की लाज रखने के लिए या प्रहलाद को बचाने के लिए हिरण्यकुश को फाड़ करके उसका नाश कर दिया। द्रौपदी की लाज बचाने के लिए भरी सभा में प्रभु ने छीने हुए वस्त्रों की जगह अच्छे वस्त्र बहुसाज, बड़े सुंदर वस्त्र उसको द्रौपदी को प्रदान कर दिए। सुदामा जैसा गरीब उसको अपना करके रखा और गणिका ने जो ही राम का नाम पढ़ा उसके सारे काम हो गए। स्त्री सती गुरु सुमिरण कलयुग होई राखो बाट की लाज। स्त्री का, सती का, गुरु का समीरण यदि कलयुग में किया जाए, गुरु का सुमिरण यदि कलयुग में किया जाए तो राखो दास बाट की लाज। तो भगवान उस दास बाट की लाज रखते हैं, उसकी मदद करते हैं। अगला पद, सावण आए रे सकी केत चीत करे नानक जूरी मरे दुआगणी जिन अबरी लागा ने। वीरणी के संबंध में नानक देव कह रहे हैं कि सावन का महीना आ गया, ये सखी अब इस चित्त का क्या करूं। नानक कह रहे हैं कि वीरणी, दुखी वीरणी झुलस के मर जाएगी, जिन्हें अबरी लागा ने हो, जिन्हें गहरा प्रेम हो गया है, यानी भक्ति का और वीर का मेल बैठाया गया है कि जिन्होंने भगवान से ज़्यादा प्रेम हो गया है वो इस दुनिया के दुख से दूर होकर के भगवान के अंदर रम जाएंगे। सरब सरब शब्द एक शब्द जे के जानो बेऊ, नानक ताका दासु है सोई निरंजन देव। सब शब्द उसी के हैं, उसी के अंदर समा जाते हैं, उसी से निकले और उसी के अंदर लौट कर जाना है। जो कोई इस भेद को जान जाता है, नानक दास जी कह रहे हैं कि मैं उसी का दास हूँ और उसी निरंजन देव की आराधना करता हूँ। जब तब सम क्यों भजिए अविकारा सब विवादी, नानक बनिया मनिर बूझिए गुरु प्रणादी। जप तप, नानक दास जी कह रहे हैं कि जप और तप, तप के समान कुछ करना चाहिए। सभी वादों को छोड़कर नानक दास जी कहते हैं कि भ्रम को मार देना चाहिए, और भ्रम जब ही मर सकता है जब गुरु प्रेरणा दे, प्रेरणा का प्रसाद दे, गुरु ज्ञान दे, तभी भ्रम मर सकता है, संशय मिट सकता है, और बिना संशय के भगवान की प्राप्ति नहीं हो सकती। सागर मई बूंद बूंद मई सागर कणु बुझे विधि जाने, उत भुज चलत आप करे चीने आप ही तनु पिचाने। सागर में बूंद और बूंद में सागर, कवण बुझ विधि जाने, इसको कौन विधि और कैसे कोई जान सकता है। उत भुज चलत आप ही करे चीने, चीने का मतलब होता है पहचानना। लोग अपने मतों के अनुसार अपने हिसाब से चलते रहते हैं। आप उतनो पहचाने, अपने आप को पहचानते भी नहीं है।
बरतु नेम तीर्थ ब्रह्मे बहु तेरा बोलानी बूठ, अंतरी तीर्थ नानका सोचत नाही मूठ। वस्तु नेम तीर्थ ब्रह्मे, व्रत, बरतु का मतलब होता व्रत, नियम, तीर्थ, ये सब भ्रम में डालने वाले हैं। बहुत तेरा बोलानी बूठ, बूठ कहते हैं विचार को, और ये बहुत तरह के विचार लोगों के बीच में चलते रहते हैं। अंतरी तीर्थ नानका, नानक दास जी कहते हैं कि तीर्थ तो अंतरतम में है, अपने दिल में है। सोचत नाही मूठ, हे मूर्ख इस बात पर विचार क्यों नहीं करता कि तीर्थ तो तेरे अंदर ही है। नानक लागी तूरी मरे जीवन नाही ताणु, चोटे सेती जे भर लागी सा परवाणु। नानक दास जी कहते हैं कि जीव तत्व नहीं मरता, जीवन ना ही ताणु, जीव तत्व नहीं मरता, लगी तूरी मरे, ऊपरी बाहरी तत्व ही मरता है केवल। चोटे सेती जे भर लागी, चोट तो अंदर की अंतरात्मा ही सहती है, परम तत्व ही सहता है। चोट सेती जे भर लागी सा परमाणु, वही परम तत्व है जो चोट सहता है। नानक करण जी किया सोई सार करे वो, हुक्म न जापी कसम का किसे बढ़ाई दे। नानक दास जी कहते हैं कि नानकपना तो इसी में है, जिन्हें किया सोई पार करे वो, हुक्म न जापी कसम का किसे बढ़ाई दे। यदि पति का कोई सती स्त्री यदि उसके हुक्म को नहीं मानती तो दुनिया उसको बढ़ाई नहीं देती। वैसे ही नानक करण इसी में है, जिन किया सोई सार करे वो। जो कहा गया, जो गुरु ने कहा उसी के अनुसार यदि कहा जाए, जो कुछ भी कहा वैसा यदि आचरण करे, सत्य के साथ सत्य यदि आचरण हो, तभी इस दुनिया की सम्मान मिल सकता है। उसको उस स्त्री को कोई सम्मान नहीं मिलता जो अपने पति की आज्ञा का पालन नहीं करती, तो उस भगत को भी कोई सम्मान नहीं मिलता जो अपने परमात्मा की आज्ञा का पालन नहीं करता। तो गुरु नानक देव ऐसे संत हुए हैं जिन्होंने जो कुछ भी कहा उसी के अनुसार उनका अनुभव किया, उनके एक एक शब्द जैसा उन्होंने कहा वैसा अनुभव और आचरण करके दिखाया। यही गुरु नानक देव की विशेषता है। आज हम इतना ही, इसके बाद में दूसरे टॉपिक पर विचार करेंगे। धन्यवाद।